नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में नियोजन नीति पर घमासान जारी। अलग राज्य बनने के बाद Jharkhand में नियोजन नीति हमेशा से राजनीति और कानूनी लड़ाई के भंवरजाल में फंसकर रह गई है। विडंबना यह है कि राज्य गठन के शुरुआती दौरे से अब तक 22 वर्षों में जितनी भी बार सरकारें बनी हैं, नियोजन नीति को संवैधानिक रूप से बनाने में सफल नहीं हुई। इसका खामियाजा यहाँ के छात्र आज तक उठा रहे हैं। एक बार फिर Hemant सरकार की नियोजन नीति 2021 हाई कोर्ट से खारिज होने के बाद प्रदेश के युवा दोराहे पर खड़े हैं। आखिर उन्हें कब नौकरी मिलेगी? बता दें, राज्य गठन के बाद सर्वप्रथम Jharkhand की कुर्सी पर बैठे बाबूलाल मरांडी ने स्थानीय लोगों को रोजगार देने और आरक्षण की नई कहानी लिखने की कोशिश की। डोमिसाइल को लेकर उठा विवाद आज भी Jharkhand में रहने वाले लोग याद करके सहम जाते हैं। बाबूलाल की सरकार ने भी उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति लागू की थी, जिसे हाई कोर्ट में चुनौती दी गई और कोर्ट ने मामले की सुनवाई के बाद उन्हें संवैधानिक बताते हुए नई नीति बनाने का निर्देश दिया था। मौसम केंद्र Ranchi ने अगले सात दिनों के लिए ताज़ा मौसम अपडेट जारी किया है। मौसम केंद्र के अनुसार 14 जनवरी की रात से 16 जनवरी की रात तक तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट आएगी, जिसकी वजह से रात में ठंड का एहसास ज़्यादा होगा। इसके बाद 17 और 18 जनवरी को तापमान में फिर दो से तीन डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी होगी। वहीं 15, 16 और 17 जनवरी 2023 की सुबह में धुंध रहेगा और दिन चढ़ने के साथ ही आसमान साफ हो जाएगा और मौसम शुष्क रहेगा। 18 जनवरी को रात के दक्षिणी और निकटवर्ती मध्य भागों में सुबह में धुंध और बाद में आंशिक बादल छाए रहने की संभावना है, जबकि राज्य के अन्य हिस्सों में आसमान मुख्यतः साफ और मौसम शुष्क रहेगा। वहीं 19 और 20 जनवरी को सुबह में धुंध बनने की संभावना है, लेकिन दिन चढ़ने के साथ ही आसमान साफ हो जाएगा। इस दौरान राज्य में तापमान न्यूनतम 10 डिग्री सेल्सियस से लेकर अधिकतम 28 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना व्यक्त की गई है। खतियानी जोहार यात्रा का दूसरा चरण 17 जनवरी को कोडरमा से। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन 17 जनवरी से एक बार फिर खतियानी जोहार यात्रा निकालेंगे। दूसरे चरण में इनकी शुरुआत कोडरमा से होगी। बता दें, 17 जनवरी को कोडरमा में, 18 जनवरी को गिरिडीह, 23 जनवरी को सिमडेगा और 24 जनवरी को पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा में, वहीं 30 जनवरी को सरायकेला खरसावां और 31 जनवरी को पूर्वी सिंहभूम के जमशेदपुर में मुख्यमंत्री खतियानी जोहार यात्रा पर रहेंगे। इस दौरान वह संबंधित जिलों में योजनाओं की समीक्षा के साथ साथ जनता को सरकार का विजन भी बताएंगे। मुख्यमंत्री कोडरमा जिले से खतियानी जोहार यात्रा के दूसरे चरण के प्रारंभ कर रहे हैं। ऐसे में Jharkhand मुक्ति मोर्चा पहले चरण की तरह दूसरे चरण की यात्रा को सफल बनाने के लिए पूरा जोर लगा रहा है।
शिक्षा मंत्री ने रसोईया मानदेय में एक हजार वृद्धि की घोषणा की। Jharkhand प्रदेश सहायक अध्यापक महासंघ का बीसवां स्थापना दिवस समारोह शनिवार को बगोदर स्टेडियम में मनाया गया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो व बगोदर विधायक विनोद कुमार सिंह मौजूद थे। बता दें, स्थापना दिवस समारोह को संबोधित करते हुए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि पारा शिक्षकों से Jharkhand को उम्मीद है पठन पाठन में सुधार करे ताकि सरकारी स्कूलों में शिक्षा बेहतर हो और संतानवे प्रतिशत से अधिक रिजल्ट हो। इसके लिए हम आपको सम्मान और पैसा भी देंगे। स्कूल छोड़कर फिजूल काम नहीं करें। उन्होंने रसोईया के मानदेय में एक हज़ार रुपये की बढ़ोतरी की घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि पारा शिक्षकों की तर्ज पर रसोईया के मानदेय में बढ़ोतरी धीरे धीरे की जाएगी। जेपीएससी ने डिप्टी कलेक्टर का जारी किया परिणाम। डिप्टी कलेक्टर नियुक्ति के लिए सत्रह सालों से चल रही परीक्षा की प्रक्रिया आखिरकार पूरी हो गई है। Jharkhand लोक सेवा आयोग ने शनिवार को इस परीक्षा के अंतिम परिणाम की घोषणा कर दी है। इसमें डिप्टी कलेक्टर के निर्धारित पचास पदों पर नियुक्ति की अनुशंसा राज्य सरकार को की गई है। आयोग द्वारा जारी परिणाम में राजेश कुमार ने टॉप किया है। वहीं दूसरे एवं तीसरे स्थान पर मनोज कुमार गोप और मुकेश कुमार हैं। हालाँकि आयोग ने टॉपरों की घोषणा नहीं की है। अनारक्षित श्रेणी में चौबीस, एससी श्रेणी में पाँच, एसटी श्रेणी में तेरह, बीसी वन श्रेणी में चार तथा बीसी टू श्रेणी में तीन अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। बता दें, एक अभ्यर्थी का चयन अनारक्षित और दिव्यांग श्रेणी में भी हुआ है। Jharkhand एटीएस ने हथियार सप्लायर को दबोचा। Jharkhand एटीएस ने माओवादियों और संगठित आपराधिक गिरोह न्यू सशस्त्र पीपुल्स मोर्चे को हथियार और कारतूस सप्लाई करने वाले अपराधी को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार आरोपी का नाम रवि प्रजापति है, जो हजारीबाग के बरही बस स्टैंड स्थित हजारीबाग रोड का निवासी है। एटीएस ने हथियार सप्लायर को शुक्रवार की रात करीब नौ बजे कोडरमा के बाघी टांड चेक पोस्ट के पास बस से उतरते वक्त गिरफ्तार किया था। उसके पास से 7.65 एमएम के 150 कारतूस और एक मोबाइल बरामद हुआ है। एटीएस ने उसे शनिवार को कोर्ट में आदेश पर न्यायिक हिरासत में Ranchi के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में भेज दिया। एटीएस की टीम जल्द ही उसे रिमांड पर लेकर पूछताछ करेगी और उसके गिरोह के अन्य साथियों के बारे में भी जानकारी जुटाएगी। ऑनलाइन मिलेगा इक्कीस वर्षों का दसवीं बारहवीं का रिजल्ट। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने शैक्षणिक दस्तावेजों के सत्यापन यानी अटेस्ट करने को लेकर एक महत्वपूर्ण नोटिस जारी किया है। इसके अनुसार बोर्ड ने डिजिटल दस्तावेजों को डाउनलोड करने के लिए नेशनल अकादमी डिपोजिटरी यानी एनडीए के डिजी लॉकर प्लेटफॉर्म पर पिछले इक्कीस वर्षों के दसवीं व बारहवीं कक्षा के परीक्षार्थियों का रिजल्ट डेटा अपलोड किया है। विद्यार्थी इस डाटा को डाउनलोड कर सकते हैं और उच्च शिक्षा संस्थानों द्वारा इसे सत्यापित या प्रमाणित किया जा सकता है। प्रमाणीकरण के लिए पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर आधारित क्यूआर कोड होने के साथ ही केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ओर से अपलोड किए गए दस्तावेजों को डिजिटल रूप से हस्ताक्षरित किया जाता है।
झामुमो के स्थापना दिवस 4 फरवरी को धनबाद में। झामुमो की स्थापना 4 फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर में धनबाद के ऐतिहासिक गोल्फ ग्राउंड में हुई थी। इस कारण झामुमो हर साल 4 फरवरी को ही धनबाद में स्थापना दिवस मनाता है। बता दें, गोल्फ ग्राउंड में बड़ी सभा होती है। शहर में झामुमो जुलूस निकलता है। इस कार्यक्रम में पार्टी अध्यक्ष शिबू सोरेन, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत संपूर्ण Jharkhand से झामुमो के सभी प्रमुख नेता शामिल होते हैं। अब तक झामुमो की धनबाद जिला कमेटी के नेतृत्व में यह आयोजन होता आया है। इस साल पहली बार झामुमो के इस बड़ी जनसभा की जिम्मेदारी झामुमो संयोजक मंडली के कंधे पर होगी। इसका कारण यह है कि गुटबाजी के कारण केंद्रीय नेतृत्व ने जिला कमेटी को भंग कर दिया है। पार्टी संचालन के लिए एक संयोजक मंडली का गठन किया गया है। धनबाद में बॉडी बिल्डर दिखाएंगे अपनी प्रतिभा। तीन दिनों तक बिहार, Jharkhand और बंगाल के power lifter and body builder अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करेंगे। इन तीन राज्यों से लगभग 650 खिलाड़ियों का जमावड़ा लगेगा। इसमें महिला और पुरुष दोनों शामिल होंगे। यह आयोजन धनबाद जिला पावर लिफ्टिंग संघ, धनबाद जिला बॉडी बिल्डर एसोसिएशन और गोल्ड जिम की ओर से सेंट जेवियर्स इंटरनेशनल स्कूल परिसर में 27 जनवरी से होगा। शनिवार को गोल्ड जिम बैंक मोड़ में आयोजित पत्रकार वार्ता में आयोजन समिति के सचिव सत्यम राय, राष्ट्रीय खिलाड़ी राकेश कुमार और पावर लिफ्टिंग संघ की ज्योति कुमारी ने जानकारी दी है। रेलवे कराएगी भगवान राम से जुड़े धार्मिक स्थलों की यात्रा। भारतीय रेलवे भगवान राम से जुड़े धार्मिक स्थलों की यात्रा कराने जा रही है। सत्रह फरवरी से इस सात दिवसीय विशेष यात्रा की शुरुआत होगी। रेलवे के अनुसार भारत गौरव टूरिस्ट ट्रेन भारत और नेपाल के दो सबसे महत्वपूर्ण तीर्थों स्थलों को कवर करते हुए सात दिन की विशेष यात्रा शुरू करेगी। इसमें श्री राम जानकी यात्रा रूट के तहत ट्रेन उत्तर प्रदेश के अयोध्या से नेपाल के जनकपुरी तक चलेगी। इस ट्रेन से नंदीग्राम, सीतामढ़ी, काशी और प्रयागराज की यात्रा भी कराई जाएगी। रेलवे के अनुसार यह ट्रेन भारत और नेपाल के द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करेगी और दोनों देशों के बीच सांस्कृतिक संबंधों को भी बढ़ावा देगी। इस यात्रा का पहला पड़ाव भगवान राम की जन्मभूमि अयोध्या में होगा। Ranchi के रातू थाना पुलिस के साथ धक्का मुक्की। Ranchi में बंधन बैंक महिला कर्मी से लूट कांड के अनुसंधान में दो लोगों को हिरासत में लेने पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने रातू थाना में जमकर हंगामा किया। थाना के घेराव भी किया गया। पुलिस के साथ धक्का मुक्की भी की गई। इस दौरान दो दरोगा को हल्की फुल्की चोट आई है, जिसके बाद पुलिस ने कई लोगों को जेल भेज दिया है। बता दें, राजधानी Ranchi के रातू थाना क्षेत्र में बंधन बैंक महिला कर्मी से लूट कांड में पुलिस ने लूट का टैब बरामद कर लिया है। लूट का टैब रातू थाना क्षेत्र के झखरा टाण के रहने वाले शिवचरण साहू और उसके पुत्र कृष्ण साहू के घर से बरामद किया गया, जिसके बाद पुलिस उन्हें पूछताछ के लिए थाना ले गई। जिसके बाद भाजपा मंडल अध्यक्ष रुपेश महतो समेत कई लोग थाना पहुंचे और पुलिस के साथ धक्का मुक्की कर आरोपी को छुड़ाने का दबाव बनाया।
नौ महीने में मात्र चौवालीस प्रतिशत राशि खर्च कर पाई Hemant सरकार। Jharkhand सरकार डेढ़ महीने बाद साल 2023-24 का बजट पेश करने वाली है। इसे लेकर तैयारी तेज कर दी गई है, लेकिन पिछले साल के बजट प्रावधान के मुताबिक 31 दिसंबर तक सरकार मात्र चौवालीस प्रतिशत राशि ही खर्च कर पाई है। ऐसे में ये सवाल उठता है कि बाकी बचे दिन छप्पन प्रतिशत राशि कैसे खर्च होगी। बता दें, Jharkhand सरकार आगामी वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए बजट बनाने की तैयारी में जुटी है, लेकिन चालू वित्तीय वर्ष में राज्य के सालाना बजट की मात्र चौवालीस पॉइंट एक नौ प्रतिशत राशि ही खर्च हो पाई है। जानकार बताते हैं कि अढ़ाई से तीन महीने के भीतर छप्पन फीसदी राशि खर्च कर पाना किसी हाल में मुमकिन नहीं है। पिछले महीने इस मुद्दे पर हुई उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक में सभी विभागों को योजना मद की राशि के उपयोग में तेजी लाने का निर्देश दिया गया था, लेकिन इसके बावजूद योजनाओं को धरातल पर उतारने की रफ्तार में खासी तेजी नहीं आई है। कर्नल बीके सिंह ने थामा बीजेपी का दामन। देश की सुरक्षा में लंबे समय तक जी जान से सेवा करने वाले कर्नल बीके सिंह अब राजनीति के क्षेत्र में किस्मत आजमाएँगे। भारतीय सेना में करीब तीन दशक से अधिक समय तक सेवा दे चुके कर्नल बीके सिंह ने शनिवार को भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश की मौजूदगी में भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की है। भाजपा प्रदेश कार्यालय में आयोजित मिलन समारोह में कर्नल बीके सिंह के साथ बड़ी संख्या में उनके समर्थक और उन्हें चाहने वाले लोग ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है। आज मनेगा मकर संक्रांति का त्यौहार। राजधानी में मकर संक्रांति का त्यौहार आज मनाया जाएगा। इस विशेष दिन लोग स्नान, ध्यान और दान पुण्य का लाभ लेंगे। बता दें, चौदह जनवरी की रात दो बजकर बावन मिनट पर भगवान सूर्य धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करेंगे। इसलिए उदया तिथि होने के कारण मकर संक्रांति का पर्व चौदह की जगह पंद्रह जनवरी को मनाया जाएगा। मकर संक्रांति के साथ ही सनातन धर्मावलंबियों के सभी मांगलिक और शुभ कार्य आज से शुरू हो जाएँगे। मकर संक्रांति के दिन राजधानी में स्वर्ण रेखा नदी तट पर बड़ी संख्या में लोग स्नान के बाद दान पुण्य करने पहुँचते हैं। पंडित आचार्य रामदेव के अनुसार मकर संक्रांति मनाने का उद्देश्य धर्म और मोक्ष की प्राप्ति करना है। ऐसी भी मान्यता है कि इस दिन दिया गया दान का पुण्य कई गुना प्राप्त होता है। मुख्यमंत्री मीरा सिंह को बर्खास्त करे बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को पत्र लिखकर Ranchi के तुपुदाना ओपी प्रभारी की कार्यशैली को मद्देनजर रखते हुए उनकी सेवा बर्खास्त करने की मांग रखी है। पूर्व मुख्यमंत्री ने लिखा है कि कुछ दिन पूर्व तुपुदाना ओपी अंतर्गत मिलन चौक स्थित माया रेडिसन में हुई चोरी के आरोप में 10 जनवरी को थाना प्रभारी मीरा सिंह रेडिसन में गई थी। बिना किसी आधार के वहां सुपरवाइजर के तौर पर काम कर रहे विकास कुमार नाम से युवक को थाना लाकर जबरन आरोपी स्वीकार करने के दबाव में इसकी पिटाई की गई, वह चल भी नहीं पा रहा है।
जमशेदपुर जिला प्रशासन ने चलाया सड़क सुरक्षा अभियान। जमशेदपुर जिला परिवहन विभाग द्वारा जमशेदपुर में 11 से 17 जनवरी तक सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाया जा रहा है। इसी के तहत शनिवार को शहर के विभिन्न स्थानों पर जिला परिवहन विभाग ने जागरूकता अभियान चलाया। इस दौरान यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों को एमवीआई विमल किशोर एवं सड़क सुरक्षा समिति के सदस्यों द्वारा गांधीवादी तरीके से गुलाब देकर उन्हें यातायात नियमों का पालन करने का आग्रह किया गया। पदाधिकारियों के साथ यमदूत के वेश में एक युवक मौजूद था, जिसने लोगों के नियमों का पालन नहीं करने पर होने वाली दुर्घटना के संबंध में जानकारी दी। साठ दिनों में 150 लोगों को ठगने वाला साइबर गिरफ्तार। Ranchi पुलिस ने 60 दिनों के दौरान 150 लोगों से साइबर ठगी करने वाले रैकेट का खुलासा किया है। एसएसपी किशोर कौशल के निर्देश पर Ranchi पुलिस की टीम ने राजधानी के सदर थाना क्षेत्र के बड़गाई चौक और चुटिया थाना क्षेत्र के द्वारिकापुरी में कार्रवाई करते हुए तीन साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार साइबर अपराधियों में करण कुमार, चंदन कुमार और सुदामा कुमार शामिल हैं। उनके पास से कुल 12 मोबाइल, चार सौ चौरासी लिफाफे में रखा नाप तोल काम का फर्जी पंपलेट, छः एटीएम कार्ड समेत अन्य सामान बरामद किए गए हैं। भारत न्यूजीलैंड टी ट्वेंटी मुकाबला टिकट दर जारी। 27 जनवरी को राजधानी Ranchi के जेएससीए इंटरनेशनल स्टेडियम में भारत न्यूजीलैंड के बीच टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मुकाबला खेला जाएगा। इस मैच के लिए टिकट की कीमत तय कर दी गई है। शनिवार को इसकी लिस्ट भी जारी कर दी गई है। सबसे सस्ता टिकट का दर एक हज़ार रुपया का होगा, जबकि सबसे महंगा दस हज़ार रुपये का होगा। बता दें, जेएससीए सचिव देवाशीष चक्रवर्ती के अनुसार विंग ए के लिए एक हज़ार तेरह सौ रुपये का, विंग बी के लिए चौदह सौ अठारह सौ रुपये, वहीं विंग सी के लिए एक हज़ार से तेरह सौ रुपये का और विंग डी के लिए सोलह सौ से सत्रह सौ रुपये के टिकट मिलेंगे। अमिताभ चौधरी पेवेलियन के अलग अलग कैटेगरी में बाईस सौ से लेकर दस हज़ार रुपये तक के टिकट मिलेंगे। एम एस धोनी पेवेलियन के लिए छः हज़ार रुपये देने होंगे। राष्ट्रपति से मिले सरजू राय। विधायक सरजू राय ने नई दिल्ली में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से शिष्टाचार भेंट की है। मुलाकात के दौरान सरजू राय ने राष्ट्रपति को 22 फरवरी से 3 मार्च तक Ranchi के मोराबादी मैदान में लगने वाले पर्यावरण मेला का उद्घाटन करने का निमंत्रण दिया है। राष्ट्रपति ने कहा है कि फरवरी के कार्यक्रमों को देखने के बाद वे स्वीकृति देने की सूचना देंगी। राष्ट्रपति ने यह भी बताया है कि उन्हें स्मरण है कि 2018 में जब पहली बार Ranchi में पर्यावरण मेला लगा था, तब उन्होंने ही मेला का उद्घाटन किया था। उस वक्त वे Jharkhand की राज्यपाल थी। 27 जनवरी को पीएम मोदी से कर सकते हैं बातचीत। परीक्षा पे चर्चा के छठे संस्करण का आयोजन नई दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में 27 जनवरी को किया जाएगा। परीक्षा पे चर्चा के तहत विद्यार्थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बातचीत करने का अवसर पा सकते हैं। प्रधानमंत्री परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम में छात्रों को परीक्षा के तनाव से मुक्त का मार्ग बताते हैं और शिक्षा और करियर के बारे में उनके सवालों के जवाब भी देते हैं।
बता दें, इस कार्यक्रम के अंतर्गत प्रधानमंत्री माता पिता और शिक्षकों के साथ भी बातचीत करेंगे ताकि छात्रों को उनके सभी सपनों और लक्ष्यों को पूरा करने में मदद की जा सके। पीपीसी कार्यक्रम के तहत ही Ranchi जोन के सभी सीबीएसई विद्यालयों में 16 जनवरी से 26 जनवरी तक विद्यार्थियों के लिए पोस्टर मेकिंग, वाद विवाद, भाषण प्रतियोगिता आदि का आयोजन किया जा रहा है। देवघर में इस साल दो चरणों में लगेगा श्रावणी मेला। मकर संक्रांति के साथ ही खरमास का समापन हो जाएगा। पुरोहित पंकज पंडित के अनुसार खरमास के समापन होते ही अनुष्ठान भी शुरू हो जाएंगे। इस बार पूरे साल विवाह के लिए 40 दिन शुभ मुहूर्त है। वहीं उपनयन के लिए 14, गृह प्रवेश के लिए 17 एवं गृहारंभ के लिए पूरे साल में 19 दिन ही शुभ होने के बारे में बताया गया है। वहीं माल मास यानी अधिक मास के कारण श्रावणी मेले भी दो चरणों में होगा। बता दें, इस बार 3 जुलाई को गुरु पूर्णिमा और 4 जुलाई से श्रावणी मेला प्रारंभ होगा, जो कि 17 जुलाई तक चलेगा। वहीं 18 जुलाई से पुरुषोत्तम मास प्रारंभ होगा, जो कि 16 अगस्त को संपन्न होगा। उसके बाद 17 अगस्त से पुनः श्रावणी मेला प्रारंभ हो जाएगा, जो कि 31 अगस्त को रक्षाबंधन के साथ समापन हो जाएगा। Jharkhand सरकार 3 मार्च को पेश करेगी बजट। Jharkhand सरकार का बजट 3 मार्च को पेश किया जाएगा। नए वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए बजट बनाने की तैयारी शुरू हो गई है। इस साल आम लोगों के जीवन स्तर उठाने के लिए राज्य सरकार कई लोक लुभावने सौगात के साथ बजट पेश करने की तैयारी कर रही है। जानकारी के मुताबिक बजट पर 2024 में होने वाले चुनाव की झलक देखने को मिलेगी। गरीबी हटाने और बेरोजगारी को कम करने के लिए सरकार बजट में कई प्रावधान करने जा रही है। बजट को लेकर आम लोगों का सुझाव भी मांगा गया है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने बजट पोर्टल और मोबाइल ऐप का पिछले दिनों उद्घाटन कर Jharkhand के आम नागरिकों से बजट 2023-24 से संबंधित सुझाव भी मांगे हैं। वित्त विभाग के द्वारा ऑनलाइन मांगे गए सुझाव के बाद 25 जनवरी को समाज के प्रबुद्ध नागरिकों के साथ सीधा संवाद आयोजित कर सरकार बजट से संबंधित सुझाव देने का काम करेगी। इसके अलावे बजट को लेकर सभी विभागों से प्रस्ताव मांगा गया है। धन्यवाद।